ये yog vashishtha valmiki Ramayan book है। पिछले वीडियो पे हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद से आज यहाँ से शुरू करते हैं। रियल रामायण, महाभारत, वेद पुराण, कामसूत्र, उपनिषद बुक अगर आप शुरुआत से पढ़ना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक कीजिए, या फिर चैनल का नाम kuchalagkuchrochak को यूट्यूब पे सर्च करके उस पर क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो अद्वैत अद्वैत और उत्पत्ति से रहित केवल ब्रह्म ही स्वीकार करती है। जैसे इस देह में मरणावस्था मन और बुद्धि आदि से रहित भासित होती है, जैसी जड़ सत्ता उपलादि में है, वैसे ही परमात्मा की मन बुद्धि आदि से हीन और विक्षेप रहित सत्ता होती है। जिस प्रकार प्रगाढ़ निद्रा में सुसुप्ति और स्वप्न दोनों की ही स्थिति है, उसी प्रकार ब्रह्म में स्वर्ग और प्रलय प्रलय दोनों ही अवस्थित है। जैसे एक ही निद्रावस्था में स्वप्न और सुसुप्ति में प्रकाश और अंधेरा दोनों का भास होता है, वैसे ही ब्रह्म में स्वर्ग और असर्ग दोनों की प्रतीति होती है। जैसे सोते हुए मनुष्य को पाषाण की स्थिति का अनुभव होता है, वैसे ही ब्रह्म भी जड़ वस्तुओं की संस्थिति का अनुभव करता है। जैसे मनुष्य को अंगूठा या उंगली से वायु, गर्मी, धूल या स्पर्श भी अन्य विषयों में मन होने के कारण अस्पर्श जैसा लगता है, वैस अर्थात अन्य विषय में चित्ता लगा हो तो किसी स्पर्श का अनुभव नहीं होता, वैसे ही पाषाणादि के रूप में विद्यमान होना भी अविद्यमान जैसा ही होता है। नभ, उपल, जल आदि को जिस प्रकार विराट के शरीर भाव का या उन उन अधिष्ठाता देवताओं के शरीर भाव का अनुभव होता है, उसी प्रकार प्रलय काल में चित्तादि से रहित हुए हमको आज अर्थात स्वर्ग काल में विभिन्न भांति का अनुभव होता है। ब्रह्मा के दिन भेद आदि से जो कल्प हैं, उनमें हमारे जैसे असंख्य दिन रात्रि के भान के समान पर ब्रह्म में भी असंख्य सर्ग और प्रलय की प्रतीति होती है। जैसे केवल जल स्वभाव से संपन्न सागर में स्वभाववश ही आवर्त एवं तरंगादि का स्फुरन होता है, वैसे ही विषय दर्शन, मनन और भोग युक्त अनुभव तथा उनकी इच्छा एवं प्राप्ति की कामना आदि विक्षेप से विमुक्त रूप शांत परमपद में यह संहार और सर्ग का पुंज भी स्वभाववश ही भासित होता है, किंतु तत्व का दर्शन होने पर उसका स्फुरन नहीं होता। जीवत्व प्राप्ति के हेतु और ब्रह्म शुद्धता। तब श्री राम ने कहा, हे ब्राह्मण, अपने गुरु से, असंख्य अद्भुत पदार्थ का कार्य कारण भाव नियति और स्वभावादि की किस हेतु से अचल और एक रूप से इस जगत में स्थिति है? क्योंकि इसकी स्थिरता स्वप्न और संकल्प आदि मिथ्या वस्तुओं में प्रतीत नहीं होती। देवगण असंख्य है, किंतु उनमें सूर्य की प्रभा ही इतनी उग्र कैसे हो गई और दिनों का बड़ा या छोटा होना भी किसने संभव किया? श्री वशिष्ठ जी बोले, हे राम, उस निश्चय परब्रह्म में स्वयं वह से ही जो काकतालीय योगवत आदि सृष्टि में नियत का भान हुआ, वो जिस प्रकार का था तथा जिस प्रकार के भाव में स्थित था, वैसा ही आज भी अवस्थित ये स्वर्ग जगत कहा जाता है। सर्वशक्तिमान ब्रह्म जिसका जैसा भान करता है, उसका वैसा ही होना सत है। सत्य संकल्प संबित सार है, उसी जिसका भान होता है वो भान रहित किस प्रकार हो सकता है। स्वरूप में यथास्थित ब्रह्म का चित्त होने से चिरकाल तक किस प्रकार का स्फुरन होता है, उसी का स्वर्ग काल में भान होता है और अंतकाल में सूक्ष्म होने से वही अभान के समान हो जाता है। वही नियति है और वही आदि रहित सब पदार्थ की अर्थ क्रिया शक्ति भी है। ये ऐसा है, ये वैसा है, इस प्रकार ये स्वयं ब्रह्म का स्फुरन स्वर्ग और प्रलय का रूप धारण करता है तथा वही नियति संज्ञक है। जागृत स्वप्न और सुषुप्ति का चित्त में स्वतः स्फुरन होना अत्यंत स्वच्छ और उससे उसी प्रकार अभिन्न है जिस प्रकार की जल से द्रव्यता भिन्न नहीं होती। आकाश में शून्यता, कर्पूर में सुगंध और धूप में उष्णता जैसे उन उनसे भिन्न है, वैसे ही चित्त में जागृत आदि तीनों अवस्थाएँ भी अभिन्न है। बीज और अंकुर के समान स्वर्ग और प्रलय के आदि रहित होने के कारण चिन्मात्र गगन रूपी स्वर्ग और प्रलय संज्ञक ये एक प्रभा की अभिन्न सत्ता से ब्रह्म स्वरूप में स्थित है। चित्त का क्षणिक स्फुरन ही इस स्वर्ग को जाना गया तथा उसी को कल्प भी जाना गया है। स्वप्नवत निज स्वभाव से चित्त का जो स्फुरन है, वही काल, क्रिया, आकाश, देश तथा द्रव्य आदि आविर्भूत होना होना है। चिदाकाश में निराकार चित्त का स्वाभाविक स्फुरन ही ब्रह्म दर्शन, आंतरिक मनन तथा देश, काल, क्रिया आदि है। जिस समय जो स्वकल्पित पदार्थ जिस प्रकार चित्त से स्फुरन को प्राप्त होता है, वो नियति आकाश रूप से भिन्न कदापि नहीं है। ब्रह्म के कल्प संज्ञक निमेष प्रयत्न पदार्थों का जो एक जैसा स्फुरन है, वही बुद्धिमानों द्वारा स्वभाव कहा गया है। जैसे कि संवित के अंशभूत जीव का स्वभाव चित्त स्वरूप ही है, वैसे ही एक ही संवित से अपने स्वरूप का त्याग न करने वाले पदार्थ के सैकड़ों भेद हो जाते हैं। चिदाभास संविदों का संविन्मय वृत्तियों में जो स्फुरन होता है, वो उनका स्वभाव ही है। वृत्ति विषयों में भेद से वृत्त्याभास संविदों द्वारा संदेह के जिन विभिन्न आकारों की कल्पना की जाती है, वो आकार उनके स्वभाव से ही होता है।
पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश के जो जो अनुगत स्वभाव हैं, उन उन सभी का स्वप्न के समान ब्रह्म ही खान स्वरूप है। हे राजन, मूर्त हुए इस कठिन भाग की खान ये पृथ्वी है। यही जान जनता के लिए आश्रय तथा राजा के समान पालन करने वाली है। जलों की खान समुद्र है, तेजों की खान सूर्य, स्पंदन की खान वायु और शून्यता की खान ब्योम है। इस प्रकार संवित के खान रूप से वे पंच महाभूत ब्राह्मी संवित से ही आविर्भाव को प्राप्त हुए हैं। इससे ब्रह्म ही अनुगत होकर उनका स्वभाव सिद्ध होता है। वो स्वाभाविक रूप से ही समाधान हो गया है हो गया तो सूर्य विषय प्रश्न भी पृथक रूप से नहीं उठता। चित्त को ही संवित कहते हैं। सर्व प्रकाशिका होने से सर्वज्ञ, सर्वरूपा, सर्वज्ञ गमन करने वाली, अपने ही प्रकाश से ज्योतिर्मयी, अपनी ही महिमा से परमाकार तथा नियति रूप से सभी के द्वारा अनुभव की जाती है। ब्रह्मात्मा ये बालक ब्रह्म अपनी ही संवित के स्फुरन रूप आकाशावरण युक्त भूमि का स्वयं ही अंबराकृति होकर स्वयं में विस्तार करता है। जब वो सर्वज्ञ संवित ब्रह्म संवित के साथ स्थूल और सूक्ष्म प्रपंच का स्वयं में लय करती है, तब ब्रह्म संवित के अंगभूत भास्करादि के चंचल रूप की उत्पत्ति वो नहीं करती। मकड़ी के जाले के समान ब्रह्मा के संकल्पों से बने हुए ग्रह नक्षत्र आदि का भवनभूत ज्योतिष चक्र सर्वज्ञात है। उसी के दक्षिणायन और उत्तरायण मार्ग पर सूर्य के गमन करने से दिनों का छोटा बड़ा होना निश्चित है और वह चिदाकाश दृश्य के समान ही भासित होता है। उनमें कोई अत्यंत भास भास्वर, कोई अल्प भास्वर और कोई अभास्वर भी है। इस प्रकार विभिन्न रूप से पदार्थ का भास होता है। यथार्थ में तो ये सभी पदार्थ न तो उत्पन्न हुए और न दिखाई ही देने वाले हैं। ये सभी ज्ञानीजन के लिए तो स्वप्न में देखे हुए के समान चिदाकाश की ही प्रतीति होती है। जो चिन्मात्र सर्वेश्वर है वो आपके, मेरे तथा अन्य सब रूपों से अति दृश्य के समान स्फुरन को प्राप्त होता है, किंतु यथार्थ में न उसका स्फुरन होता है और न नाश हो जाता होता है। चिदाकाश का स्फुरन स्वप्न में देखे हुए दृश्य के समान ही चिदाकाश में होता है, तो फिर इस संसार का पारमार्थिक रूप चिदाकाशता के अतिरिक्त और हो ही क्या सकता है। अदृश्य में जब तक घटादि की विद्यमानता है, तब तक वो पारमार्थिक सद्रूप ही उस रूप में स्फुरित होता है और विविध शब्दों में जो कहा जाता है वो सब उसका स्वभाव और नियत आदि ही है। वो ब्रह्मसत्ता अपने आकाश रूपी देह के अंग में शब्द शब्द तन्मात्र होकर स्थित कुटिलता में रखे बीजों में अंकुरों के उत्पन्न न होने के समान पवनादि विश्व की बीजभूत सामर्थ्य रूप से अनुत्पन्न हुई रहती है।
उससे इस पंचभौतिक संसार के क्रम से उत्पन्न होने की कल्पना अज्ञानियों के प्रबोधार्थ स्वर्ग प्रतिपादन के लिए मनीषियों ने की है। उसका प्रतिपादन सृष्टि का वास्तविक बताने के लिए नहीं किया गया है, क्योंकि सृष्टि की तात्विकता का प्रतिपादन मूर्खों द्वारा रचित तथा मूर्खों द्वारा रचित कथा के समान ही मिथ्या है, जो कि न तो शास्त्रों में सुना जाता है और न लोक में ही देखा जाता है। यह यहाँ उदय या अस्त नहीं होता। शिलागर्भ जैसा यह नित्य शांत तथा सत असत दोनों प्रकार का है, क्योंकि जो वास्तविक ब्रह्म है उसका उदय अस्त कभी नहीं कभी है ही नहीं। जिस प्रकार अवयवी में अवयवी उदय अस्त को प्राप्त नहीं होता, उसी प्रकार आत्मपद में अत्यंत अनंत विश्व भी उदय वाला नहीं होता। आकाश के आकाश में रहने के समान ही ब्रह्माकाश में जगताकाश की स्थिति है। इस प्रकार संशुद्ध विश्व का विनाश या उदय कैसे हो सकता है? उस अनंत प्रकाशात्मक चिस्ता चिस्तामणि का जो स्वाभाविक सत्ता मात्र आत्मस्फुरन है, वो अज्ञात होने से अन्यथा भाव के कारण ऊहा विमर्श सूचक रूप से स्वयं ही कुछ चैत्य भाव को पा लेता है। भावी नाम और अर्थ की कल्पनाओं से कुछ ऊहित तर्कयुक्त रूप वाला आकाश से भी सूक्ष्म एवं शुद्ध वो सभी में भावी प्रपंच को बोध करना करने वाला होता है। फिर उस कुछ चैत्यता से वो परम सत्ता रूपी पदार्थ को चेतनमुखी चेतन बनाने बनाती हुई चित्ता संज्ञा के योग्य हो जाती है। घन संवेदन के पश्चात जीवादि संज्ञिका वो आत्मकल्पना जीवादि रूपों में परिवर्तित होती हुई देह प्राप्त करने के पश्चात परमपद में अवस्थित हो जाती है, क्योंकि जीव रूप होने की अवस्था में वो परम सत्ता चिदाकाश को ढकने वाली अविद्या को धारण कर लेती है। इसलिए उस समय उसका जो परमपद वाला स्वभाव है वो अप्रकट रहता है, किंतु ज्ञान की उपलब्धि होने पर वही परम सत्ता परमपद की अनन्य रूपिणी हो जाती है। वो अविद्या से आवृत रहने की अवस्था में एकमात्र भावनामय सार रूपी शरीर इंद्रिया आदि के द्वारा जघन्योन्मुखी होकर अपने ही रूप की विरहजन्य ग्लानि से होने वाली विभिन्न चेष्टाएँ करती है। शून्य रूपा वो स्वसत्ता विकल्प युक्त चिद्भावना की भ्रांति से शब्दादि गुणों से युक्त गर्भिणी होकर भावी पंचभूतों की भूतात्मिका होती है। तब लिंग शरीर में विद्यमान प्राण क्रिया से होने वाली कालसत्ता के सहित अहंता उदित होती हुई और होती है और भावी व्यवहार के उद्देश्यभूत वे दोनों विश्व की स्थिति में मुख्य बीजभूत होते हैं। परम चिति शक्ति का यह स्वसंवेदनमात्र असद्रूप जगज्जाल उसके चेतन होने से ही सत् के सदृश स्थित है। इस प्रकार के संकल्प वृक्ष की बीजभूता वो चित्त स्वयं में अहंता की भावना करती हुई क्षण भर में ही अहंता रूप हो जाती है। वही अब जीवाभिधान रूप से उत्पत्ति और नाश रूपी भ्रांतियों से प्रेरित हुई जल में लहरों के समान ब्रह्म में भ्रमण करती है। इस प्रकार की भावना वाली चित्त आकाश तन्मात्र वाली भावना को शनै शनै धनी बनाती हुई स्थूल आकाश की भावना करने लगती है। तब स्थूल आकाश रूपा हुई वो चित्त भावी नाम अर्थ रूपी शब्द महातरु की बीजभूता और पद वाक्य तथा प्रमाणों से वेदार्थ की आश्रयभूता होती है और तब उसी शब्द सार से निर्मित और विस्तृत हुई इस अखिल विश्व की शोभा का प्राकट्य होता है। इस प्रकार के व्यवहार वाली वह चित्त ही जीव शब्द से कहलाती है। वही भावी शब्द और उनके अर्थों से भूत समुदाय रूप महावृक्ष की बीजभूता होती है। चौदह प्रकार का भूत समुदाय और आकाश को व्याप्त करने वाले जगद्रूप जीर्ण पत्रों की राशि हिरण्यगर्भ रूपी चित्त से ही उत्पन्न होती है। उपरोक्त चित्त जीव होने के कारण शब्दों के तथा देहादि के व्यवहारों को प्राप्त न होकर काकतालीय न्याय से चेतन से स्वयं स्पंद चिन्मात्र की कल्पना करने लगती है। वही चित्त पवन रूपी वृक्ष की बीजभूता भी है, क्योंकि उससे सब जीवों की क्रिया का संचालन करने वाला पवन उत्पन्न होता है। वैसे ही उसमें चिद्विलास के प्रकाश से जो अनुभव होता है वो रूप तन्मात्र एवं भावी तेजादि भूतों को स्वरूप देने वाला है। प्रकाश रूप चेतन ही तेज है, क्योंकि तेज किसी अन्य द्वारा बनाया हुआ नहीं है। स्पर्श संवेदन ही स्पर्श है, क्योंकि स्पर्श किसी अन्य के द्वारा उत्पन्न नहीं है। शब्द की कल्पना रूप शब्द का आविर्भाव स्वयं ही होता है। जैसे आकाश अपने कोश में अवकाश पाकर आकाश से ही स्थित होता है, किसी अन्य से नहीं होता, वैसे ही शब्द संवेदन शब्द से ही शब्द को ग्रहण करता है, अन्य से नहीं करता। उस अवस्था में अन्य शब्द करने वाला कौन होगा? जैसे उस समय द्वैत अद्वैत की अनेकता संभव नहीं थी, वैसे ही अब भी वो असंभव ही है। इस प्रकार सत के समान असद्रूप रस तन्मात्र और गंध तन्मात्र भी स्वप्न के समान ही कल्पित है। सूर्य आदि के जृंभण से आकाश महावृक्ष का बीजभूत तेज है, उसी में रूप भेद के द्वारा संसार का आविर्भाव होता है। निर्विकार आकाश से जो भविष्य में होता होगा उस अन्नपानादि का स्वयं ही माधुर्य स्रावित होता है, वही रस तन्मात्र कहा गया है। फिर भविष्य में जिसका रूप और संकल्प नाम होने को है, ऐसा ये कार्य कारण राशि स्वयं जीव संकल्पा संकल्पात्मक गंध आदि तन्मात्र की कल्पना करने लगता है। भावी भूगोलात्मक आश्रय रूप महातरु का बीजभूत सभी के आश्रयभूत उस गंध तन्मात्र से विश्व विस्तार को प्राप्त होगा। यथार्थ में तो उत्पन्न हुए शब्द स्पर्श आदि स्वरूप जो तन्मात्र समूह है, वो निराकार होता हुआ भी कल्पनावश साकार रूप से उत्पन्न हो गया है। ये तन्मा तन्मात्रगण काकतालीय योग के समान जहाँ रूप को जानता है वो अवयव नेत्र है, जिससे सुनता है वो कान है, जिससे स्पर्श का अनुभव करता है वो त्वचा है, जिससे स्वाद लेता है वो जीभ है, जिह्वा है, और जिससे गंध सूंघता है वो घ्राण या नासिका है, नाक है। नियत आकृति में अवस्थित हुआ ये जीव दिशा और काल के भेद कल्पित करता है और अस्वात्म दोष के वशीभूत होकर सभी अंगों से सब कुछ नहीं जान सकता, अर्थात आंखों से सुन नहीं सकता या कान से देख नहीं सकता इत्यादि। इस प्रकार प्रत्येक जीव में ना कहा गया भी अनंत लौकिक कल्पना आत, आत्मांतर्गत ही अनुमेय है। अनंत होने से पृथक पृथक के विषय में नहीं कहा जा सकता और वे अनंत कल्पनाएं आत्मभूत ही है। इसीलिए यथार्थ में तो वे न उदय को प्राप्त होती है न अस्त को, किंतु शिलागर्भ के समान मौन रूप से ही अवस्थित है। देह भ्रांति के उत्पत्ति की प्रतीति। श्री वशिष्ठ जी बोले, वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, इस चिदाभासात्मक जीव की जो उत्पत्ति कही है उसका तात्पर्य जीव के ब्रह्म से अभिन्नत्व का बोध कराना ही है। उसका आशय ये नहीं है कि जीव की उत्पत्ति अर्थात रूप से होती ही है। वो चिद चिदाभास ब्रह्म का औपाधिक अंग होने से कृत्रिम नहीं है। चैत्य की ओर उन्मुख चिदाभास ही जीव शब्द से कहा जाता है। हे रघुनंदन, इस जीव के अनेक नाम हैं। आप अब चैतन्योन्मुख चिदात्मा के उन विचित्र नामों को सुनिए। जीव से और चेतन से ही वो जीव कहा जाता है, अर्थात प्राणेन्द्रिय, कर्मेंद्रिय और ज्ञानेन्द्रिय के धारण करने पर जीव संज्ञक होता है। अतीत और भावी चैत्य की ओर उन्मुख होने से चित्त और समीपवर्ती चैत्य की ओर उन्मुख होने से चित्त कहा जाता है। ये ऐसा है, इस प्रकार का स्पष्ट ज्ञान होने से बुद्धि और कल्पना तथा मनन का ज्ञान होने से मन क्या का कहलाता है।
मैं हूँ ऐसा अहंकार करने से ही उसे अहंकार कहते हैं। शास्त्र विचारकों ने चेतना से पूर्ण परमार्थ वस्तु जो आत्मा है, उसे चित्त कहा है। प्रौढ़ संकल्पों के जाल से वो पुर्याष्टक कहा है। सर्गारंभ में प्रथम होने से वो प्रकृति और उपाधि रूप से अविद्यमान होने से अविद्या कहलाता है। इस प्रकार मैंने उस चिदाभास रूपी जीव के बहुत से नाम कह दिए हैं। ये चिदाभास रूप जीव निराकाश, निराकार और निर्विकार होते हुए भी अतिबाहिक शरीर के कारण ज्ञानियों द्वारा आदि और अंत वाला कहा गया है। इस प्रकार स्वप्नपुर और संकल्पपुर के समान त्रैलोक्य रूपी भ्रम तथा मुक्ति भुक्ति रूपी अर्थ का करने वाला होकर भी स्वरूप रहित अप्रकट तथा शून्य रूप ही जान पड़ता है। हे शरीरधारियों में श्रेष्ठ, इस प्रकार ये आतिबाहिक देह चिदाकाशभूत चित्त देह युक्त तथा आकाश से शून्य कहा जाता है। ये आतिबाहिक देह मोक्ष संबित तक अस्त या उदय को प्राप्त नहीं होता। ये चौदह प्रकार के जीवों का परोह स्थल कहा है। इस चित्त रूपी स्थल में काल ऋतु की व्यवस्था से जैसे वृक्ष में फल लगते हैं, वैसे ही लाखों जगत हो चुके, हो रहे हैं और भविष्य में भी होंगे। उन जगतों को ये चित्तमय देह भीतर और बाहर उसी तरह धारण करता है जिस तरह की दर्पण प्रतिबिंब को। महाकल्प प्रयत्न जब संसार स्थिर हो जाता है, तब वो शून्य पद प्रौढ़ और निरामय ब्रह्मात्मा ही स्थित रहता है। उस समय चैतन्य धन ब्रह्म चैतन्य को ढक लेने वाले अज्ञान के निमित्त से उपरोक्त क्रम से आत्मा के अतिबाहिक शरीर के समान चिदाभास की स्वयं कल्पना करता है। उस अतिबाहिक शरीर वाले जीव के आलोक से प्रवर्तित कोई अंश मैं ब्रह्मा हूँ और कोई अंश मैं विराट हूँ ऐसा कहा है, और कोई अंश सनातन है, कोई नारायण है, कोई ईश है तो कोई प्रजापति कहा गया है। जिस जिस अंश में अपनी पंचेंद्रिय संबितों का काकतालीय योग के समान भान होने पर उस उस अंश में उन उन इंद्रियों के विषय अवस्थित हो जाते हैं। अत्यंत विस्तृत यह दृश्य भ्रम संपन्न होने पर भी किंचित संपन्न नहीं होता, क्योंकि उस रूप में सभी दृश्यों से रहित आत्मा ही विस्तार को प्राप्त होता है। अनादि अनंत परब्रह्म न कभी आविर्भाव को प्राप्त होता है, न तिरोभाव को। स्वरूप के साक्षात्कार से रहित होने पर वो सत और आकार युक्त होने पर असत होता है। अतिबाहिक शरीर के धारण करने वाले ब्रह्म के निजी अनुभव से ये जगत प्रपंच उसी प्रकार परिपुष्ट होता है जिस प्रकार की संकल्प स्वप्न में साकार हो जाता है। स्वप्न और संकल्प में शून्य और निराकार होने पर घट का आकार प्रत्यक्ष होता है, उसी के समान अपने शरीर और जगत के विषय में समझो। ये जगत प्रपंच चिदाकाश रूप एवं स्वप्न की वस्तु के समान अर्थ और क्रिया से युक्त होता है। आकाशात्मक होकर भी ये ठोस पदार्थ जैसा लगता है। ये अतिवाहिक देह वाला जीव आकार रहित शून्य और स्वप्न के समान असत होता हुआ भी क्रमपूर्वक स्वदेहादि रूप आकार का अनुभव करता है। वो अतिवाहिक जीव अस्थि आदि से स्थूल और हाथ पाँव आदि अवयवों वाले देह की जो जन्म कर्म और कामना का स्थान रूप होकर परिणाम की दशा में अवस्थित है, देश काल क्रम आदि से भोग की कल्पना करता हुआ देह की उत्पत्ति के भ्रम में पड़ जाता है। तब वृद्धावस्था, मृत्यु, गुण दोष आदि का आधान, दस दिशाओं में भ्रमण, ज्ञान, ज्ञेय, ज्ञातिभाव तथा आदि मध्य और अंत का ज्ञान भी कल्पित करता है। इस प्रकार उस रूप में वो पुराण ही सकल्पित व्यष्टि समष्टि रूपी स्थूल देह से स्वयं पृथ्वी, जल, गगन, दिवाकर, जन व्यवहार, नगर और शिखर रूप में ये सब मेरे आधार हैं, मैं इनका अधेय हूँ, ऐसे भ्रांति वाले इस जगत रूप स्वरूप को देखता है। भ्रमरूप आदि भौतिकता। वशिष्ठ जी बोले, हे राम, उस आद्य प्रजापति का वो आतिवाहिक देह चित्त होने के कारण जैसे जैसे कल्पना करता है वो काकतालीय के समान चिरकाल तक उसी उसी में स्थित होता है। सत्य संकल्प वाली संवित ये जगत के भान के कारण है तो जगत के असत्य होने में विस्मय ही क्या है। इसलिए दृष्टा, दृश्य और दर्शन ये तीनों ही सत्य नहीं है, अथवा जो कुछ भी है वो सब ब्रह्मात्मा ब्रह्मात्मता के कारण ब्रह्म और सत्य ही है। श्री राम ने कहा, हे ब्राह्मण, इस प्रकार आद्य प्रजापति का आतिवाहिक देह यदि भ्रांति ही है तो ये तो वो कठिनत्व को कैसे प्राप्त हो गया? पारलौकिक फल आदि की क्रिया का स्वप्न में होना किस प्रकार संभव है? वशिष्ठ जी बोले, हे राम, आतिवाहिक देह के भ्रमात्मक होने की अनुभूति स्वयं ही हो जाती है। अनवरत भान और चिराभ्यास से वो घनीभूत जैसा प्रतीत होता है। जैसे देखे हुए स्वप्न की चिरानुभूति पुष्ट होती है, वैसे ही अपनी आतिवाहिकता प्रजापति को भी सत्य जैसी लगती है।
आतिवाहिक देह जब अपने अनुभव में आरूढ़ होता है, तब मरुभूमि में मृग तृष्णा के समान ही उसमें आधिभौतिकता वाली बुद्धि उत्पन्न हो जाती है। स्वप्न और भ्रम के समान आभासित और मृग तृष्णाम्बु के समान स्थित ये जगत सत्य सा लगने पर भी असत रूप से ही स्फुरित है। आतिवाहिक रूप वाले पदार्थ की आधिभौतिकता सत्य न होते हुए भी अज्ञानी जनों ने सत्य के समान ही मान ली है। ये मैं हूँ, ये मेरा है, ये मुझसे भिन्न, ये गिरि नभ दिशा आदि है। इसका चमकता हुआ मिथ्या भ्रम स्वप्नशील के समान ही प्रतीत होता है। ब्रह्मा का ये आतिवाहिक देह आधिभौतिकता के भाव को प्राप्त होकर पिंडाकार रूप देखता है। ये चिदाकाश मैं ब्रह्म हूँ, इस प्रकार के वास्तविक चेतना का त्याग कर ये देह मैं हूँ, ये मेरा आधार है, इस प्रकार देखता हुआ तदनुसार ही धारणा बना लेता है। मतलब झूठी धारणा। असत्य में सत्य की भावना वाली बुद्धि से ही जीव बंधन को प्राप्त होता है तथा अपने भीतर जो भावना बारंबार करता है उसी से वो अनेकत्व का अनुगमन करता है। वो शब्द रूपी संकेत करता है, उस संकेत से भी नाम और स्पंदन करता है। फिर ओम का उच्चारण करता हुआ शब्द रूप वेद गान में तन्मय होता है। उन वेदों से ही समस्त व्यवहारों की कल्पना करता है, क्योंकि मन रूप प्रजापति की कल्पना के अनुसार ही सब कुछ हो जाता है, क्योंकि जिसकी जिसमें अत्यंत आसक्ति होती है वो उसे क्यों न देख पाएगा। इस प्रकार ये असद्रूप जगत भ्रांति प्रौढ़ हो गई है। ब्रह्म में कीटाणु प्रयत्न ये जगत चीर स्वप्न और इंद्रजाल के समान असत्य स्फुरन को ही प्राप्त होता है। अतः आधिवाहिक का आधिभौतिक होना उचित ही है। आधिभौतिकता किंचित भी नहीं कहीं नहीं है। अभ्यास से आतिवाहिकता ही इस भाव को प्राप्त हो गई है। मूलभूत प्रजापति ब्रह्मा से ही मिथ्या अनुभव रूप ये मोह चल रहा है। इसीलिए प्रारब्ध के क्षय न होने तक इस भ्रम की विद्यमानता महात्माओं में ही रहती है। हे राम, इस प्रकार की दशा ब्रह्म में विद्यमान कहाँ रह सकती है? ये संपूर्ण भ्रांति है अथवा जगदादि से ये सब ब्रह्म ही साकार हो गया है। इस जगत के समस्त कारणों का कारण ब्रह्म के अतिरिक्त कोई नहीं है, क्यों क्योंकि का, कार्यता नहीं तो का, कारण भी नहीं रहता। जो अविकारी और अद्वितीय ब्रह्म है उसमें कार्यता और कारणतादि संभव है असंभव है। अतः ये जगत रूप में जो है वो नितांत भ्रांति ही विस्तार को प्राप्त हो गई है, ये यथार्थ नहीं है।
ज्ञेयता की शांति ही मोक्ष है। वशिष्ठ जी बोले राम को, हे राम, ज्ञान को श्रेयता की उत्पत्ति ही बंध और ज्ञान की श्रेयता का शमन ही मोक्ष कही गई है। श्री राम बोले, हे ब्राह्मण, यहाँ ज्ञान की ज्ञेयता किस प्रकार शांत होती है और उसका दृढ़ अभ्यास होने पर उस बंधन बुद्धि का निवारण किस प्रकार होता है? वशिष्ठ जी ने कहा, सम्यक ज्ञान का प्रबोध होने पर मंद बुद्धि का निवारण होता है और तभी वो अपने निराकार शांत रूप मोक्ष में प्रवृत्त होती है। श्री राम जी ने कहा, हे हे भगवान, कैवल्यात्मक सम्यक ज्ञान युक्त वो बोध क्या कहा जाता है जिस बोध के द्वारा बंध आदि से जीव अशेष रूप से मुक्त हो जाता है? वशिष्ठ जी बोले, चिन्मात्र ज्ञान की ज्ञेयता कभी नहीं है। ज्ञान के अव्यय केवल और अपाच्य होने से ये सम्यक ज्ञान कहा गया है। श्री राम ने कहा, हे मुने, आत्मा में उससे भिन्न ज्ञेयता क्या है, ये बतलाइए। ज्ञान शब्द की उत्पत्ति भाव में करनी चाहिए या करण में? वशिष्ठ जी बोले, जैसे पवन और स्पंद में भेद नहीं है, उसी प्रकार ज्ञान और ज्ञेय में भेद नहीं है। भाव का साधन मात्र ज्ञान केवल बोध मात्र ही है। राम ने शंका की है, भगवान, यदि ऐसा है तो ज्ञान और ज्ञेय आदि के रूप में विभ्रम कैसे उत्पन्न हो गया? क्योंकि वो तो शश के शिंगों के समान मिथ्या है। फिर वो भविष्य, भूत और वर्तमान के विभागों में व्यवहार योग्य कैसे हुआ? वशिष्ठ जी बोले, बाह्य पदार्थ की भ्रांति से ही भ्रम बुद्धि उत्पन्न हुई समझो। यथार्थ में तो बाह्य अथवा आंतरिक कोई भी पदार्थ नहीं है। राम ने कहा, हे मुने, तुम और मैं आदि के रूप में ये भूतादिक जो प्रत्यक्ष अनुभव में आ रहा है वो कैसे नहीं है, ये बतलाइए। वशिष्ठ जी ने कहा, हे अनघ, सर्ग के आदि में विराटात्मक आदि कोई पदार्थ ही नहीं उत्पन्न नहीं हुआ तो ज्ञेय का भी संभव नहीं है। राम बोले, हे मुनिवर, महाप्रलय होने पर जो अजन्मा और अव्यय ब्रह्म रहता है वह स्वर्ग का कारण क्यों नहीं हो सकता? वशिष्ठ जी बोले, हे राम, कारण में जिस कार्य की विद्यमानता है उसकी उत्पत्ति उसी से होगी। कारण से विपरीत कार्य नहीं हो सकता। जैसे कि घट से पट कभी उत्पन्न नहीं होता। ब्रह्म में कार्यकारिता का अभाव होने से भाव या अभाव नहीं है। ये भासमान जगत जिसे जिस रूप में भासता है वो केवल अपनी आत्मा ही है। दृश्य का सर्वथा अभाव होने से दृष्टा दृश्यत्व को प्राप्त नहीं होता। अतः सर्वात्मक एक घनाकृति के रूप में केवल दृष्टा ही भासमान होता है। तो आज के वीडियो पे इतना ही। वीडियो बहुत बड़ा हो गया है, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो पे पढ़ेंगे यहाँ से। तब तक के लिए धन्यवाद।